शामली में एक दर्जन बच्चों को स्कूल लेकर जा रही स्कूली वैन वो ट्रक की आपस में भिडंत हो गई जिससे स्कूली वैन बुरी तरह से शतिग्रस्त हो गई वहीं चालक भी गंभी रूप से खायल हो गया जबकि वैन में सवार एक दर्जन से जादा बच्चे बाल बाल बच गए आसपास के लोगों ने बच्चों को वैन से बाहर निकाला और ट्रक चालक को पकड़ लिया सूचना के बाद पुलिस ने मोके पर पहुँचकर कारेवाही शुरू की जानकारी के नुसार शामली के एक प्राइविट पब्लिक स्कूल की वैन बच्चों को शामली के रेल पार कालोनी से लेकर स्कूल जा रही थी वैन में लगबग एक दर्जन से जादा बच्चे सवार थे जैसे ही वैन चालक शामरी रेर्वे बाइपास पर पहुचा तब ही स्कूली वैन की भिडंत एक ट्रक से हो गई जिसके बाद वैन आगी से बुरी तरह से शतिग्रस हो गई यहाँ वैन चालक इस हाथसे में बुरी तरह से घायल हो गया तो वही वैन में सवार एक दर्जन से जादा बच्चे बाल बाल बच गए जिससे बड़ा हाथसा होने से टल गया हाथसे के बाद पास ही खड़े लोगों ने आरोपी ट्रक चालक को दबोज लिया हाथसे के सुचना पर पहुंची डायल 112 कारेवाही में जुट गई है लोगो ना तो जिला परशासन और ना ही स्कूल संचालक लापरवा होते स्कूल वैनों पर कोई लगाम लगाने को तयार है क्लाइबर को निकालवाया़ गाड़ी साइड में और पूरा से उकरा ड्राइवर बच्चे अपरे बाद को बनाए करेसे की लिए किसी घलती है ते लुट्डी किमी घ्लती कि रहे है बच्चे गाड़ी वाले बच्चे गाड़ी वाले उनको भी जल्दी रएगाई र Rac á कौन सा गाऊ है आपका बवरागा जिए अपको अपको ना कौन से स्कूली वेन पर गड़ी चलाते हैं अप अर्च का मामला हुआ अज क्या मामला हुआ आज जो एक्स ट्रेंड रॉआ गड़ी का टुक्षिने अपने साइड में लोड़ा था अर उनना आणका मेरी साइड में किसमें अच्छा स्कूल के बच्चे बीदे स्कूल की बैनमा उनके चोट लगी उनने फजा वादी मोर्ड़ी बादर एक उनना बादर कलत्छग के शकूल के शकूल की बेनमें उनके चोटवरा आपने के लिए बैल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सुब्सक्राइब करें हन्नेवान